दुनिया के कई अन्य देशों के तरह भारत भी कॉरोना की दूसरी लहर का कहर बन कर टूटा है लेकिन अब अच्छे खबर ये है कि यहां संक्रमन की इस दूसरी लहर का असर धीरे-धीरे कम हो रहा है देश में दिन में नए कॉरोना मरीजों की संख्या पर 4 लाख के आंकड़ों को पार कर गई है लेकिन अब ये आंकड़ा घटकर 1,65,000 पर आ गया है देश में पोजिटिविट्यू रेट भी अब घटकर 8 प्रतीशत पर आ गया है जो इससे लगातार और नीचे लाने का प्रयास किया जा रहा है कॉरोना की वर्दमान स्थिती को लेकर दूसरे देशों से भारत की तुलना करें तो इस कुल मरीजू की संख्या में भारत में भारत से आगे सिर्फ अमेरिका है अमेरिका में कुल कॉरोना मरीजू की संख्या 3,44,000 अड़शट है वहीं भारत में 2,78,94,800 लोग अब तक कॉरोना का शिकार हो चुके हैं भारत के बाद तीसरे नमबर पर ब्राजिल है जहां 1,65,15,120 लोग अब तक कॉरोना के चपेट में आ चुके हैं